हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सबको SP2 यूटूब चैनल में दोस्तो आज की बड़े में हम ये बात करने वाले हैं ति रासन कार्ड में सबी ब्यक्तियों का EKYC होना शुरू हो गया है अगर आप रासन कार्ड में अपना EKYC नहीं करेंगे तो आपका रासन कार्ड लिस्ट से नाम कट सकता है तो आप अपने EKYC को जल्दी कम्प्लीट कर लिजे आज की बेम हम ये बताएंगे कि आप अपने रासन कार्ड में कैसे चेक करेंगे कि आपका EKYC हुआ है या नहीं हुआ है अगर नहीं हुआ है तो आप अपने रासन कार्ट में KYC को कैसे complete करेंगे तो आज की वीडियो इसी topic पे है आप पूरे वीडियो पर देखिए और last तक देखिए और कैसे KYC होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा आप ये भी देख सकते हैं कि कैसे KYC किया जाता है लाइब प्रोसेस मैं आपको करके दिखाऊंगा तो चलिए बढ़ो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपने mobile phone में आ जाना है और यहाँ पे आपको play store को open कर लेना है यहाँ पे आपको search box पे लिख देना है मेरा राशन ठीक है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह मेरा राशन एप आ चुका है तो इस app को आपको install कर लेना है तो मैंने पहले से install करके रखा हुआ है तो यहाँ पे मैं open पे click करूँगा और open कर लूँगा ठीक है यहाँ पे आपको open पे click कर लेना है दोस्तो इस app का link मैं video के description box में भी डाल दिया हूँ वहाँ से जाके आप link पे click करके direct इस app को open कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बहुत सारे options दे दिया गया है ठीक है और यहाँ पे दोस्तो एक नीचे आएंगे तो option दिया हुआ है यहाँ पे आधार sitting का option दिया हुआ है ठीक है तो इस वाले option पे आपको यहाँ पे tick क जा रहा है ठीक है रासन कार्ड नंबर और दूसरा है आधार संख्या तो किस माध्यम से आप देखना चाहते हैं आप उसको भर देंगे ठीक है अगर आपके पास रासन नंबर है तो आप यहां पर रासन नंबर यहां पर डाल देंगे ठीक है अगर आपके पास रासन नंबर तो आधार वाले option पे tick करेंगे और यहाँ पे आपको आधार number भर देना है तो यहाँ पे मैं आधार वाले option पे tick कर दे रहा हूँ और मैं अपना आधार number डाल दे रहा हूँ ठीक है आधार number डालने के बाद यहाँ पे आपको submit वाले option पे click करना है दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका रासन का पूरा डीटेल्स दे दिया गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका रासन नंबर और आपका जिला और आपकी स्टेट से हैं सब आपको यहाँ पे दे दियागा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका रासन नंबर दे दियागा है दुकान संख्या बता दियागा है ठीक है और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके परिवार में जितने भी सदस्य का नाम रासन कार्ड के लिस्ट में जुड़ा हुआ है यहाँ पे आपको सदस्य का नाम दे दिया गया ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हैं ठीक है यहाँ पे सारे सदस्यों का नाम दे दिया गया ठीक है दोस्तों यहाँ पे आपको क्या चेक करना है कि आपका KYC हुआ है या नहीं हुआ है आपके आधार सेडिंग हुआ है या नहीं हुआ है ठीक है तो यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि आधार सेडिंग ठीक है यानि जिस जिसके आगे यहाँ पे यस का निसान लगा है आ आप समझ जाए कि आपका आधार KYC हो चुका है ठीक है आपके रासन कार्ड में KYC कम्प्लीट है अगर यहाँ पे अगर किसी के नाम के आगे नो का आपसन दिया होगा तो वो समझ लेजे उनका KYC नहीं हुआ है ठीक है तो उनका KYC इस केस में करना अनिवार है अन्य था आपका नाम इस रासन कार्ड के लिस्ट से कट जाएगा तो आप जल्दी से इस फार्मेट को देखके आप अपने तो आप इस समय आप अपने रास रासन कार्ड की सूची से नाम कट भी सकता है तो दोस्तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका रासन कार्ड में KYC हुआ है या नहीं हुआ है आपका आधार सेडिंग है या नहीं है दोस्तो आपको मैं एक अलग से वीडियो बना के दे दूंगा कि आपको अपने रासन को बहुत ही पसंद आयोगी अगर वीडियो पसंद आयोगी तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा अपने दोस्तों में वीडियो को सेर कर दिजेगा दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय जहिंत बंदे मात्र कर दो कर दो